वाइट में भी इनिशेट होता नचर आ सकता है टीम 7 केगेंस बात करेंगे रैप्टर का लोकेशन अभी के लिए कॉंप्रमाइज नहीं है बना सामी जो मॉली और ग्रेनेड करें थे उनके करना उनका लोकेशन कॉंप्रमाइज जरूर हो चुका है पर टीम गॉड लाइक के निकी की बात करेंगे सामने ट्रेड लिये थे पीचे से रिटालियसन ट्रेड में ये नौक होते नचर आएंगे फोर मिन आर्मी किस प्रकार से देखती देखती रेप्टर को नौक करेंगे पूरी तरह वापर फिनिश अप करने की जो कोसिस है वो भी करेंगे और रिवेल उसमें सक्चम भी राने वाले इसी के साथ रिवाबल का जो प्रक्रिया है वो भी स्टार्ट किया सगा मीन वर्व फोर का सिच्वेशन निकालना इतना हासा नहीं कोसिस आप जरूर कर सकते है वर्वाबल के साथ बात करेंगे नन पर क्या स्लिमिन जाये जाएगा जी जरूर तो दो प्लेयर स्लिमिन डालने की कोसिस जरूर करेंगे पैक टू बैक का इनाथ को भी नौक किये जाएंगे दिखने के लिए मिल सकता है ग्रिनेड गया और साइद टीम गॉडलाइक के एक प्लेयर का तो सफर खतम होता है नशर चरूर आगा क्लाची का सफर खतम और यहाँ पर नन को नौक किया साएगा तादिसा टीम गॉडलाइक की बात करेंगे टोटल त्री फिरी से निकाल कर खेलते वे नशर जरूर आएंगे निकी इस दा लाश्ट मेने चंडिंग राइट नौ अफ्राम टीम गॉडलाइक वट इलिश्टर की बात करेंगे क्या वो सलमिन डालेंगे जी जरूर वो पोज जरूर कर सकते हैं और अपने टीम मेंट से नर को बचाना वो भी एक क्रूशियल डिसीजन अभी के लिए राने वाला बढ़ देखते हैं लिश्टर के पास एक बैतर एंगल है यहां से टीम गॉडलाइक की यह मुश्किल है कि इस प्रकार से बहाते हैं ग्रिनेड की बात कर रिवेल का सफर अभी के लिए पूरी तरग अताब होता नचर आ सकता एक और ग्रिनेड साइट यह आखरी के लिए हो सकती है टीम गॉडलाइक की तामूत की और क्या वो ग्रिनेड जाकर फटेगी जी सरूर अभी के लिए बयातरीन पते पे ग्रिनेड गई थी कनेक्शन उ अपने टीम के तरफ से जिबीत थे और गॉड लाइक के द्वारा उनका भी सफर खतम होता नजर चरूर आएगा